नमस्कार आप देख रहे हैं व्यम्र भारत टीवी और मैं हूँ अम्रता चम्मल नदी भह रही है खत्रे के निशान की ऊपर बासवाडा में नदी नाले उफान पर बार मेर जसर मेर जिनों में तीन दिन बारिश का यलो अलर्ट जानिये राजिस्तान में कहा कहा कितनी बारिश राजिस्तान में कई जिनों में बारिश के कारण पानी का आवक लगातार जा रही है सिरोई में दो दिन्स की बारिश में छे बान हो गए हैं ओवर्फलोड बासवाड़ा कागदी नदी बान के सभी पांच गेट खोल कर पानी छोड़ा जा रहा है कई सड़के पुलिया एनिकट और तलाग तूपने से भी हुआ भारी रुखसा राजिस्तान के अलगलग जिरो में हो रही बारिश की कारण पानी की आवक लगाता जारी है जिसके चलते सीरोई में दो दिन की बारिश में ही छे बांग ओवर्फ्लो हो गए है पोसालिया की सुक्डी आवरोड की बनास रोहाड़ा की सुक्ली और सरूप गंच के पेशवा नदी में भी पानी बैग से बह रहा है वहीं दूसी तरफ बांस्वाना में भी अच्छी बारिश के बाग कागदी बांग भी पूरी तरह से भर गया है इसके सबी पांच गेट खोल कर पानी छोड़ा जा रहा है बास्वाना जिला में घाटोल में चार दिन से हो रही फारी बारिश के काणन नदी नाले एनिकट तलाग और पान लबावलब हो गए हैं वहीं कई सड़के पुलिया एनिकट और तलाग तूपने से भारी नुकसान भी हुआ है तेज बारिश राद तक जारी है मौसम विभाग के अलट के बाद सोंबाग शाम से सिरोई और उसके आजपास करीब चार बजे तेज बारिश का दोर शुरू हुआ जो राद तक जारी राद तेज बारिश के दोरान सड़कों पर पानी बहना तथा लगातार दिच्छे लार्गों में भी पानी भराव हुआ इधर सिडवा के पहाडियों में भेने वाले जहने भी वैक से भैए जिसके शेहर वासियों ने लुफ्त उठाया मांटाबू ने भी पिछले 24 घंटों में 4.26 इंच बारिश हो चुकी है वहीं काली सिंध, कोटा, बेराज और पार्वती नदी से छोड़े गए पानी के कारण चंबल नगी उफान पर है ऐसे में अधिकारियों ध्वारा आपत बैटक बुलाई गई है यहां में है बारिश का अलट, मंगलवार को पश्च्वी राजिस्तान में बार्वेर, जसल में जिनों में भारी बारिश का यलो अलट बुदवार को बार्वेर, जसल में जोड़पुर और जालोर जिनों में कुछ थानों पर बारिश का यलो अलट गुरुवार में बाढ़ में जालोज में कुछ ठानों पर बारी अलर्ट यानि गुरुवार तक पूर्वी इलागों में बारिश का कोई अलर्ट नहीं है